एक बड़ी खबर आ रही है उससे आपको रूबरू करवाएंगे बहत बड़ी जानकाली इस वक्की कोरोना से जुड़ी दरसल सोनिपत में तीन पॉजिटिव केस सामने आये हैं कोरोना के और जिले में सैनिपूरा और इपगहा इन इलाकों को सील कर दिया गया है तीन पॉजिटिव केस अभी सोनिपत से सामने आये हैं जिले में सैनिपूरा और इपगहा को सील कर दिया गया है इसी के साथ बकतावरपूर और मोहन नगर शिफ कॉलोनी को भी सील कर दिया गया है और आपको ये भी बता दे कि दो कोरोना पॉजिटिव केस सैनिपूरा और बक्तावरपूर से हैं जबकि तीसरा केस मोहन नगर से सामने आया है और इसी के चलते एहतियात के तौर पर इन तीनों जगां के जो आसपास के जो क्षेतर हैं उन्हें पूरी तरीके से उन इलाकों को सील कर दिया गया है इस वक्त की बेहत बड़ी जानकारी हम आप तक पहु और जिले में सैनिपूरा और इदगाहा को सील कर दिया गया है पूरे तरीके से बक्तावरपूर मोहन नगर और शिप कोलोनी को भी सील कर दिया गया है मोहन नगर से भी एक मामला सामने आया है इसी के साथ सैनिपूरा से भी एक मामला सामने आया है और बक्तावरपूर से भ और पर ये कदम उठाया गया है बेहत बड़ी जानकाली इस वक्त की सामने आ रही है धरसल हर्याना प्रदेश में लगातार कोरोना संक्रमित मरीजों का आंकड़ा बढ़ रहा है जो की बेहत चिंता जनक है ऐसे में अलग-अलग जिलों से लगातार मामले सामने आ रही है जिस जा रहा है और अभी ताजा मामला सोज़ीपत से सामने आया है जहाँ पर तीन positive case मिले कॉरोना के दीपक वर्मा असमवाधा तो जुढ रहे है मेरे साथ ज्यादा जानकारी के साथ दीपक अभी सोनीपत में तीन cases सामने आया है जिसके बाद जहां से वcarbon केaya उनके आसपास की इलाकों को पूरे तरीके से सील कर दिया गया है कुल कितने मामले अच्छिके हैं इस वज़े से तीन ही पोजिटिव दखे नन्य था तो चार पोजिटिव गिंती में आते हैं वहीं एक पोजिटिव केस हैसा भी दा जिसमें की रिकावर कर लिया था तो इस तरह से अभी तो सोनिपत में तीन ही पोजिटिव केस रहते हैं जी दीपक एक दम से एक साथ तीन पोजिटिव केस सामने आना ये अपने आप में बहुत बड़ी चुनौती है स्थानिय प्रशासन के लिए भी सेहत विभाग के लिए भी अब क्या एहतियात के तौर पर तमाम कदम उठाए जा रहे हैं सोनिपत में सोनिपत में जैसे तीन पोजिटिव केस हैं तो एतिहात के तौर पर प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोट पे हैं आप किसी भी तरीके से अगर आप पुलीस मैक में को देखे स्वास्ता विभाग को देखे या जिला प्रशाशन हो देखे सभी अपनी-पनी कामों में पू से लोगों को रखना भी जा रहा है जिन तीन जगों से यह मामले सामने आये हैं कोरोना पॉजिटिव के उनके आसपास के कितने दायरे में एरियास को सील किया गया है यह लगभग पूरी कलोनियों किया बात करें तो एक मोहन नगर है और दूसरा हमार है आपर सैनिपूरा है और तीसरा बक्तावर पूरा है जो सैनिपूरा है वह लगभग पूरा ही सील है और जो बक्तावर पूर है उसको भी सील किया हो गया है इसके अलावा जो मोहन नगर उसको भी सील किया उसकी जो मुख्य मार गया उसको भी सील किया गया पूरी तरह से सील करके यहाँ पर पुलिस करमचारे की डूटी भी लगाए गई है ताकि कोई वेक्टी बहार से ना आए और ना कोई अंदर से कोई वेक्टी बहार जाए परशाशन पूरी तरह से वहाँ भी मुश्तेदी बरदरा है दिपक जिस तरीके से आप जानकारी दे रहे हैं कि अभी कुल एक्टिव केसिस की अगर सोनीपत में बात की जाये तो कुल तीन केसिस हैं से पहले एक केस था जो कि डिस्चार्ज हो चुका है लेकिन सोनीपत ने अभी तक कुल कितने लोगों की जा जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए तो सोनीपत में कुल तो पूजटिव जमाती हैं जो की बगतावर पूर का और दुछा सेनीपूर का रहने बढ़ा है बीबग बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए तो सोनीपत में कुल तीन पूजटिव केस अभी पाए गए हैं जो इनमें से दो लोग जमात से वापस लोटे थे